स्वागते हैं और सभी को और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले बेस लैपटोप अंडर 50,000 और इस लिस्ट में तीन ऐसे बेस लैपटोप पीक है जो हर एक वीजिस के लिए एक अच्छी लैपटोप निकल कर आती है चाहे बात हो गेमिंग के अफिट पूटेबलेट की इन सारी बातों को ध्यान में तो आज के लिस्ट में में तीन ऐसे बेस लैपटोप पीक है जो आप खरीच सकते अंडर 50,000 में 50,000 रुपे के अंदर हमें कापी सारे लैपटोप देखने को मिल जाती है लेकिन सारे लैपटोप आपके लिए एक अच्छी लैपटोप निक बात करती है इस लैपटोप में 14 इंच की फूल इसके डिस्प्ले दिखने को मिल जाती है और यह काफी कंपैक्ट साइज डिस्प्ले के साथ आती है जिससे आप कर सकते हैं काफी इसली अपने नॉर्मल बैग में इसके साथ ही इसके डिस्प्ले में हम एंटेक लियर टेक्न ने तो की बाद करें तो इस लैपटोप में एड़जी भी रा इंडिकने को मिल जाता ए और ऐ हम प 선생님 की बात करें तो इस लैपटोप में हमेर ते पो 35 prov ATM के और इंटिक्रेटर ग्राफिक्स होने के चलती इस लैप्टोप में आपको काफी अच्छी गेमिंग इस्पिरियंस दिखने को नहीं मिलते बठां इतना तो मैं कह सकता हूं कि आप मेडियम सिटिंग में कोई भी गेम इसली खेल सकते हैं और यदि आप एक बेस्ट गेमिंग ल आप देखने को मिल जाती है और इसके साथ हमें 1.4 भी पूर्ट देखने को मिल जाती है तो चलिए जाने पिए लैपटप आपको क्यों खरीदना चाहिए यह दिए आप एक पूर्टेबल लैपटोप दूड़ जिसके वेट कम हो और देखने में स्लीक और स्टाइलिस हो त का अच्छी वाग्यों जाती है और इस लापटोप में इस लापटोप से निया को ब्रॉसेसर दिखने को मिल जाती है और सबसे बात यह इस लैपटोप में स्टूरिस जिक्रेश को मिल जाती है जो इस लापटोप की परफोर्वेस्ट छोटी मोटी video टेण करते हैं दो भी लेटोप आपके लिए एक अच्छी option निकल कर आती है लेकिन इस laptop में dedicated graphics ना होने के चिंता आपको ठोड़ी slow process देखने को मिल जाएगी तो यदि आप अपने laptop में video editing करना पसंद करते हैं तो next laptop आप ज़रूर चेक करें और आज का हमारे list का दूसरा laptop निकल कर आता एमाई के तरफ से एमाई notebook 14 और यह काफी ज्यादा powerful laptop निकल कर आती है जब बात हो इसके price को consider करते हुए एमाई notebook 14 के specification के बारे में बात करें तो इस laptop में भी आपको 14 इंच का full HD compact size display दिखने को मिल जाती है और साथी में anti-clear technology भी प्रोसेसर की बात करें तो इस laptop में इंटल का तरफ से आना वाला core i5 10 generation का प्रोसेसर दिखने को मिल जाती है 8GB RAM और साथी में 512GB का SSD storage दिखने को मिल जाती है और एक laptop में SSD storage होने असाब की laptop के performance में काफी ज़्यादा speed दिखने को मिल जाती है ग्राफिक्स की बात करें तो इस laptop में हमें NVIDIA के तरफ से MX250 2GB graphics दिखने को मिल जाती है तो यह आप अपने laptop में छोटी मोटी video editing करना पसंद करते हैं या फिर graphics related कोई भी काम करना पसंद करते तो यह laptop आपके लिए एक अच्छी डिल निकल कर आती है कि इसमें आपको dedicated graphics card दिखने को मिल जाती है और साथ ही में 65W का fast charger भी दिखने को मिल जाती है physical USB ports की बात करें इस laptop में आपको 2 USB 3.1 टाइप और एक USB 2.0 टाइप दिखने को मिल जाती है और एक normal HDMI port यदि आप अपने laptop में Google Meet से conference call या फिर वीडियो पॉल तो इस laptop में आपको inbuilt webcam देखने को नहीं म मिल जाती है तो चलिए अब जाने तो इस laptop का आपको की खरिदने चाहिए तो दोस्तों अर्यापक्त साइज वाली laptop लेना चाहते है जिसमें आपको एक अच्छी पावर्फुल परफोर्मेंस देखने को मिल जाए और साथ ही में आप वीडियो एडिटिंग करने के लिए जो कि वीडियो एडिटिंग करने के लिए काफी अच्छी ग्राफिक्स निकल कर आती है इस प्राइस पॉइंट के अंदर सिर्फ इतने इस laptop में आपको काफी ज्यादा पार्फुल परफोर्मेंस भी देखने को मिल जाती है तो अबरो लिए laptop का अच्छी डिल निकल कर आती है 50,000 रूपीस में यदि आप एक बेस्ट गेमिंग लैप्टॉप अंडर 50,000 धूड रहे हैं तो यह एसुस के तरफ से आना वाला एसुस टाफ गेमिंग लैप्टॉप आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन निकल कर आती है इस लैप्टॉप के स्विकेशन के बारे में बात क आप जाती है जिससे आपको वी और अच्छी और बहतर गेमिंग इस्प्रियेंस दिखने को मिल जाती है बीना किसी ज्यांप डिस्टाप के इस बात करें तो इस लैप्टॉप में आपको 8GB देखने को मिल जाती है और सबसे अच्छी बात यह कि लैप्टॉप की रैम का काफी ज्यादा अच्छी बात निकल कर आती है जिससे इन फ्यूचर आप रैम को अग्रेट कर एक अच्छी परफोर्मेंस पासकते हैं स्टोरेश की बात करें तो इस लैपटोप में वन टीवी इस डीडी स्टोरेश दिखने को मिल जाती है हां बट स्टोरेश के मामले में उत प्राइस पॉंट की जिससे आपको काफी ज्यादा बहतर गेमिंग स्क्र Madаль जी में इस लैपटना डीन कि बात करें आपको 5-6 घंट Should और देखने को मिल जाती है और साथ ही में 2.2 बेखने को मिल जाती है इसके अलावा इस लैप्टॉप में बैकलेट कीबोर्ट देखने को मिल जाती है और यह काफी ज्यादा अच्छी बात निकलकर आती है गेमिंग लैप्टॉप के लिए तो चलिए आप जान लेते हैं लैप्टॉप आपको क्यों खरीदना चाहिए यह दिया पेस्ट गेमिंग लैप्टॉप अंडर 50,000 डूड रहे थे जिसमें आपको एक अच्छी कासी गेमिंग एक्स्पिरियंस करने को मिल जाए और साथी में आपको एक अच्छी गेमप्ले तो एसुस टॉफ गेमिंग लैप्टॉप आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन तो निकल गराते हैं लेकिन यदि आप पारफुल वीडियो एडिटिंग लैप्टॉप भी डूड रहे थे तो एसुस का टॉफ गेमिंग लैप्टॉप भी की निट्स को पूरी करती है कि इस लैपटॉप में आपको इन्फीडिया जीटीए 1650 का फूर्च भी ग्राफिक्स दिखने को मिल जाती है और यह काफी एच्छी बात निकल कर आती है गेमर्स के लिए और साथी में वीडियो एडिटर्स के लिए भी तो आज के वीडियों ह के नीचे दिएगा लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर हमारे चैनल से जूर जाएं